जो 1895 में डब्लू सी रोंजन ने 1895 में डब्लू सी रोंजन ने एक्सरेक्ट डिस्कॉवर किया उसके एक साल बाद 1896 के दर शिकागो का अमेरिका के अंदर एमिल गुरूबै ने इसको कैंसर ट्रीटमेंट के लिए यूज किया पहली बार ध्यान देना अब एक साल बाद इसको कैंसर ट्रीटमेंट के लिए एक्सरेका यूज करना इस्टार्ड हो गया लेकिन उस टाइम जैसे एक्सरेक्टी खोज़ुई थी उसके कम से कम 25 सालों तक 1895 से लेकर 1920 तक 1920 तक एक्सरेके हजार्ड एक्सरेके नुकसान दाय के हामफुल इफेक्ट सामने नहीं आये थे उसके पात जैसे हामफुल इफेक्ट आते गए हमने प्रोटेक्शन लाना स्टार्ट कर दिया फिर ICRP बड़ी-बड़ी संस्ताय बनाए गई प्रोटेक्शन के